हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ तिलापिया मछली, जो कि यह मछली ज़्यादातर तालाबों, नदियों पर पाया जाता है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो आज मैं आपकी इसकी पूरी रेसिपी बताऊंगी, इसे साफ़ कैसे किया जाता है और कैसे बनाया जाता है। तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ एक नई रेसिपी के साथ आती हूँ और आपके लिए रोज़ एक नई रेसिपी लेकर आती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ किलो तिलापिया मछली लिया है और सभी जगह इसे अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। आपके यहाँ इस मछली को क्या कहा जाता है मुझे ज़रूर बताइएगा। और हम क्या करते हैं, मैंने इसे जो पानी में डुबाया था ना, उस पानी को हम हटा लेते हैं। और ये मछली बहुत जगह मिलती है, कई लोगों के यहाँ नहीं भी मिलती है, पर अधिकतर जगह मिल ही जाती है। और हम क्या करेंगे, उस पर मैंने करीबन दो बड़े चम्मच में नमक डाल दिया है और उसे हम करीबन आधे घंटे के लिए नमक डालकर छोड़ देंगे। कुछ इस तरीके से मिक्स करके हम आधे घंटे के बाद इसे हम चेक करते हैं और आप देख सकते हैं हमारी मछली। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर के जो छिलके होते हैं ना, वो साइड से हटाना शुरू करते हैं और चाकू की सहायता से आसानी से निकल जाती है। इस तरीके से पलट पलट कर इसकी सारी जो स्किन होती है वो हमें हटा लेनी है। तो इसी तरीके से इसके जो पेट वाले भाग है उधर भी बारीक बारीक स्किन होती है, वो भी ज़रूर हटाएं। अब हम क्या करेंगे, हमारी जो किचन वाली कैंची होती है ना, किचन में जो हम यूज़ करते हैं, बस उसी कैंची से आपको इसके जितने भी बाहरी कांटे होते हैं ना, वो निकालने हैं। तो बाहरी कांटे ज़रूर निकालें फ्रेंड्स, कई बार इसके जो कांटे हैं ना बहुत नुकीले होते हैं, तो वो आपके हाथ में गड़ सकते हैं, तो वो ज़रूर हटा दे। इसके जितने भी बाहर में कांटे हैं वो हटा दे। और इसके गलफड़े के पास आपको इस तरीके से ऐसे कट लगानी है और आपको इसके जो गलफड़े हैं वो निकाल लेना है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसके सारे कांटे हटा दिए हैं। और इस तरीके से आपको कट लगाते हुए सारे जो कचड़े हैं एक्स्ट्रा वो आपको हटा लेना है, साफ़ अच्छे से कर लेना है।
फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको आज की हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी नई नई रेसिपी लेकर आऊँगी। और मैंने यहाँ पे सारे अपनी मछलियों को साफ़ करके अच्छे से धो लिया है पानी से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी यहाँ पे मछली साफ़ हो चुकी है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करते हैं, इसे हम एक बर्तन में डाल लेते हैं। तो इसमें एक बर्तन में मैंने अपनी सारी मछलियों को डाल दिया। अब उस पर हम डाल देंगे नमक करीबन एक चम्मच और उसी चम्मच में एक चम्मच हल्दी का पाउडर। ये हम मैरिनेट कर रहे हैं मछलियों को यहाँ पे। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और हमें रखना होगा करीबन 10 से 15 मिनट के लिए मछलियों को, ताकि जो नमक हल्दी का अच्छे से उसके ऊपर कोटिंग हो जाए, फ्लेवर भी अच्छे से आ जाए। तो 10 से 15 मिनट रखेंगे, उसके बाद ही आपको फ्राई करना है मछलियों को। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारी सारी मछलियों के ऊपर बहुत अच्छी से एक कोटिंग हल्दियों की आ गई है। इससे जब आप फ्राई करेंगे ना तो फ्रेंड्स आपकी मछली कढ़ाई से ना चिपकेगी नहीं। तो ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, आप जल ज़रूर करें ये प्रोसेस। तब तक जब तक हमारा मछली रेडी हो रहा है, हम कर रहे हैं मसाले की तैयारी। मैंने लिया धनिया, खड़ा धनिया, साथ ही मैंने लिया है यहाँ पे जीरा, साबुत जीरा, लहसुन एक गुच्छी लिया है और दो इंच अदरक का टुकड़ा। और मैंने स्पाइसी बनाना है तो मैंने यहाँ पे करीबन पाँच तीखी वाली सूखी मिर्च ली है। चाहो तो आप तीखा कम खाते हो तो आप हटा सकते हो, कम कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे, इन सारे मसालों को जार पे डालकर पीस लेंगे। इसमें हम ज़रा पानी ऐड करके पीसेंगे। और हमारा यहाँ पे मसाला बहुत अच्छे से पिस चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने करीबन दो बड़े प्याज को लच्छों में काट लिया और इस तरीके से मेरे पास एक चॉपर है, तो जो किसी के पास अगर रस्सी खींचने वाली चॉपर हो तो उस पर भी आप चॉप कर सकते हो, या फिर इस तरीके से दबाने वाली हो, या फिर आप मिक्सर जार में ही दरदरा पीस सकते हैं। पर ध्यान रखिएगा आपका प्याज जो है दरदरा ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होना चाहिए और ना ही मोटा होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे एकदम बारीक चॉप होना चाहिए आपका प्याज इस तरीके से। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा यहाँ पे प्याज जो है बारीक चॉप हो चुका है। हमारे मसाले की पूरी तैयारी हो गई। अब हमने एक ले लिया कढ़ाई, उस पर डाल दिया है हमने सरसों वाला तेल। उसे इस तरीके से फैला लेंगे ताकि हमारी मछली एक्स्ट्रा अगर निकल भी जाती है तेल के बाहर तो वो कढ़ाई से ना चिपके।
तेल के गरम होते ही हम इस पर डाल देंगे हमारी मछलियों को, एक एक करके डालेंगे और उसे अच्छे से हम फ्राई करेंगे। अगर आप इस तरीके से कोई दूसरी मछली भी बनाते हैं ना फ्रेंड्स, तो इसी प्रोसेस से बनाइएगा, आपको बहुत अच्छा स्वाद आएगा। क्योंकि बहुत सारी मार्केट में अलग-अलग वैरायटी की मछलियाँ मिलती है, कोई भी आप मछली ले सकते हो अगर ये मछली आपको ना मिले तो। बाकी इसका स्वाद तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं मैंने अपने मछलियों को पलट लिया है, बिल्कुल भी हमारी मछली जो है कढ़ाई से नहीं चिपकी है। और हम क्या करेंगे, इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे मछलियों को। और हाँ फ्रेंड्स, आप मुझे कौन से शहर से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। मुझे बहुत खुशी होती है ये जानकर कि मेरे वीडियो को इस शहर वाले देख रहे हैं। तो प्लीज़ अपने शहर का या गांव का नाम ज़रूर बताइएगा, कौन-कौन से शहर से आप मुझे देख रहे हैं। और मैं छत्तीसगढ़ से ये आपको रेसिपी बनाकर दिखा रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको सारी मछलियों को फ्राई कर लेना है। और मैंने अपने सारी मछलियों को फ्राई कर लिया। अब हम क्या करेंगे, उसी तेल में डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। उसे लगातार चम्मच चलाते हुए अच्छे से पकाना है आपको। और प्याज का जो कलर जो है हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए, बस उस स्टेज तक पकाना है। और आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे जो प्याज है बहुत अच्छे से पक चुका है, कलर भी इसकी अच्छी चेंज हो गई है। इस पे हम डाल देंगे जो हमने मसाला पीस कर रखा था, तैयार किया था, वो मसाला हम डाल देंगे। बाकी बस मिक्सर के जार में पानी ऐड करके मैंने घोल कर डाल दिया। उसे भी हम अच्छे से चम्मच चलाकर पका लेंगे, मिक्स करेंगे। और यहाँ पे अदरक लहसुन को तब तक पकाना है जब तक कि इसका कच्चापन दूर ना हो जाए और ये थोड़ी-थोड़ी जैसे कि अभी लगने लगी ना कढ़ाई से, बस इस स्टेज तक आपको पकाना है। अब इसमें हम एक बड़ा टमाटर जो है ऐड करेंगे बारीक काट कर, उसे भी अच्छे से चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे जो रेगुलर हमारे घर में यूज़ होते हैं, वही मसाले, लाल मिर्च, हल्दी, नमक, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, इन सभी को हम डाल देंगे और इसे भी अच्छे से चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैंने गरम मसाला ये वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, सिंपल तरीके से बनाया है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। मछलियों को जितना ज़्यादा सिंपल बनाओ ना उतना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो कोशिश यही रहती है हमारी, हम जितना ज़्यादा सिंपल हो सके उतना ज़्यादा आपके लिए रेसिपी लेकर आते हैं, कम मसालों में स्वादिष्ट, है ना। तो आप ज़रूर ये ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और हमारी ग्रेवी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से उबल चुकी है। अब हम इसमें मछलियों को ऐड कर देंगे।
अच्छे से इसे डीप करेंगे, थोड़ा सा चम्मच से चला लेंगे और मछलियों को हमें पकने के लिए करीबन पंद्रह मिनट तक छोड़ देना है मीडियम आंच पे, है ना। और बीच पे आप ध्यान रखिएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं करीबन पंद्रह मिनट के लिए ढक्कन मीडियम आंच पे ढककर पका ली हूँ फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पे मछली कितनी अच्छी पक चुकी है, कितनी अच्छी दिख रही है। बहुत अच्छी ग्रेवी भी पी चुकी है हमारी सारी मछलियाँ जो है, और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है यहाँ पे हमारी, और खाने में फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। और मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है बंद कर दिया है। अब मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ। और काफ़ी बड़ी मछली है तो चम्मच से भी नहीं उठ पा रही है वो। ये देखिए, तो आप मछलियों को ज़्यादातर चावल के साथ पसंद किया जाता है, तो मैं आज चावल के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, काफ़ी ज़्यादा गर्म है फ्रेंड्स अभी अभी, क्योंकि मैंने गैस बंद किया है तो मैं मुझे वैसे तो मछली को हाथ से ही खाते हैं, पर मैंने यहाँ पे चम्मच का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे आप लोगों को दिखाना है तोड़ के, और काफ़ी गर्म भी है। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद, बाय बाय।